तो दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अनोखा है। तो आज देखेंगे एक Racing Car जो ख़राब होने से इसको कैसे हम रिपेयर करते, कैसे कैसे प्रॉब्लम आता है, क्योंकि ये वाला Racing Car बहुत सारा घर में खरीद के लाता है, एक दो दिन चलता है, उसके बाद इसमें प्रॉब्लम आ जाता है और चलता नहीं है। तो इसमें थोड़ा मामूली सा प्रॉब्लम आता है, लेकिन उसके लिए पूरा बर्बाद हो जाता है। तो वही आज हम लोग देखेंगे इसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो इसका बैटरी का जो वोल्टेज मैंने डी सी ट्वेंटी मोड में रख के नाप लिया हूँ, बैटरी मेरा सही है। तो इसको हम खोल लेंगे, जो कि पूरा तीन नाट है इसके अंदर, तीन स्क्रू है, तो उसको हम एक एक करके खोल लेंगे। तो खोलने के बाद इसका जो पूरा ढांचा है बाहर निकल जाएगा। उसके बाद देखेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है और कैसे इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अनोखा है, आप लोग दिल थाम के बैठिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो और ध्यान से देखते रहिए और सीखते रहिए। तो दोस्तों देखिए, मैंने इसका ऊपर वाला जो ढक्कन है Racing Car का, ये हमने खोल लिया है। तो इसके अंदर एक सर्किट है, एक स्विच है और पिछले हिस्से में एक मोटर के साथ एक मैकेनिज्म है दोस्तों। तो इसके अंदर हम तीनों बैटरी को हम डाल देंगे। तो अभी देखिए रिमोट से इसको हम अभी चलाएंगे स्विच को ऑन करके। तो देखिए इसका जो है सामने वाला लाइट तो ग्लो कर रहा है, लेकिन गाड़ी जगह से हिल नहीं रहा है दोस्तों। तो इसको हिलाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसका जो पिछले हिस्से में मोटर के साथ जो मैकेनिज्म है इसको हमको खोलना पड़ेगा दोस्तों। तो खोलने के बाद ही हमको पता चलेगा इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम आता है दोस्तों, इसका जो गियर रहता है इसका ऐसा बनावटी है कि थोड़ा सा इसमें अगर ज़्यादा झटका आ जाए, प्रेशर आ जाए, तो गियर जो है एक साइड से फट जाता है। इसका जो पेनियम रहता है, पेनियम के साथ जो गियर रहता है दोस्तों, देखिए मोटर के शाफ्ट के साथ जो गियर है ये क्या होता है, फट के थोड़ा लूज हो जाता है। इसी कारण मोटर तो घूमता है दोस्तों, लेकिन गाड़ी जगह से हिलता नहीं है। तो इसका आज सॉल्यूशन करेंगे। तो इसको पहले हम अच्छे से साफ कर लेते। तो ये गियर जो है फट गया है, इसी कारण ये गाड़ी जगह से हिल नहीं रहा है।
तो दोस्तों इसको हम बता देता हूँ, बहुत सारा बंदा क्या करता है, आ, इस गियर में फेविक्विक लगा के चलाता है, तो वो भी हम दिखाएंगे। इसमें फेविक्विक लगा के चला के क्या होगा, थोड़ा हिलेगा गाड़ी जगह से, उसके बाद बंद हो जाएगा और हिलेगा नहीं, वो भी हम दिखाएंगे। तो मोटर का जो सेफ्ट है उसको हम थोड़ा साफ कर लेते हैं, क्योंकि इसमें ग्रीस या ऑयल लगा हुआ रहता है। तो हम, हम डबल टेप के मदद से सेफ्ट को आ, क्या करेंगे, साफ करेंगे। इससे जो आ, रहता है ऑयल और ग्रीस वगैरह उसको साफ कर लेंगे। तो देखिए मैंने साफ कर लिया। अब इसमें गियर का पकड़ ज़्यादा अच्छा रहेगा। और देखिए ये जो डबल टेप है, आ, मतलब डबल टेप नहीं दोस्तों, ये मास्किंग टेप है। तो इसको क्या करेंगे, हम पतला सा काट के रखेंगे, ये नेक्स्ट टाइम में काम आएगा। इसको क्या करना पड़ेगा हम बताएंगे आपको। लेकिन देखिए ऐसे पतला सा आप इसको काट लीजिए, गियर जितना है उससे आधा, गियर जितना बड़ा है उससे आधा आप इसको काट लीजिए, ये बाद में लगेगा। इसको हम साइड में रख देते। अभी क्या करेंगे, गियर में हमने फेविक्विक लगा दिया है, तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसीलिए मैं हमने नहीं दिखाया। तो हमने गियर में फेविक्विक लगा दिया है। अभी क्या करेंगे, इसको हम सेट करेंगे, सेट करके आप लोगों को चला के दिखाएंगे। देखना आ, थोड़ी देर में, मतलब एक दो बार गाड़ी हिलेगा, कार हिलेगा, उसके बाद ए, फिर से वही स्टॉप हो जाएगा, क्योंकि इसमें फेविक्विक काम नहीं करता है दोस्तों। तो बहुत सारा बंदा को पता नहीं रहता है, उसके बाद इसको फेंक देता है, सही से गियर नहीं मिलता है। आप लोगों को अगर सही से गियर मिलता है तो ठीक है, तो वो भी हम बताएंगे। एक गियर अगर पूरा ख़राब हो जाता है, आप रिपेयर कर नहीं पाते हो, तो नया गियर कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, वो भी हम बताएंगे। तो वीडियो को देखते रहो। तो इसका जो स्क्रू है हम इसको कस देते हैं। तो कसने के बाद इस गाड़ी को अभी चला के दिखाएंगे हम, देखना ध्यान से देखना दोस्तों कैसे एक बार दो बार हिल के बंद हो जाता है। तो देखिए ये चल गया एक बार, ये दो बार, इसका देखिए चक्का घूम रहा है। अभी हम नीचे रख के और एक बार देखेंगे। तो देखिए ये अभी जो है पहले जै पहले कंडीशन जैसा हो गया दोस्तों, पहले कंडीशन में आ गया। अभी देखिए इसका मोटर तो घूम रहा है, सामने वाला जो लाइट है वो भी ग्लो कर रहा है, लेकिन ये जगह से हिल नहीं रहा है। तो फिर से हमने इसको खोल लिया। तो इसका सॉल्यूशन कैसे करना है हम बताएंगे। अभी देखिए गियर को हमने अच्छे से साफ कर लिया।
अभी इसमें लगेगा दोस्तों डेनराइट। तो जितना भी डेनराइट हो सके दोस्तों, वो गियर के अंदर जो होल है उस होल के अंदर हमको डालना पड़ेगा ये डेनराइट। तो डालने के बाद जो हमने मास्किंग टेप को काट के रखा था वो गियर के चारों तरफ लपट लपेटना पड़ेगा दोस्तों। टाइट करके उसको लपट लीजिए गियर के निचले हिस्से में जहाँ पे मोटर रहता है, मोटर के नज़दीक में, क्योंकि ऊपर वाला हिस्सा में जो दूसरा वाला गियर है वो अटैच होगा, तो इसीलिए इसका देखिए जो मोटर के साइड में गियर का जो नज़दीक है वहीं पे आपको मास्किंग टेप को थोड़ा लपेटना पड़ेगा। तो उसको लपेट लीजिए टाइट करके। उसके बाद क्या होगा, गियर जो है सेफ्ट के साथ टिका रहेगा मजबूती से और हिलेगा नहीं। तो मैं थोड़ा देर इसको सूखने के लिए रखूँगा टेप को चिपका के। तो देखिए मैंने इसको टेप को चिपका के अभी आ, सेट कर दिया हूँ। तो अभी देखिए मेरा गाड़ी आ, जो है अभी चल रहा है, बहुत टाइम तक चलेगा। इसको अभी हम सेट करके भी दिखाएंगे, इसका पूरा फिटिंग करके भी इसको चलाएंगे और देखेंगे इसका गियर लूज नहीं होगा दोस्तों। तो देखिए जब ऐसा प्रॉब्लम आता है आप इसको नया गियर जो लगा सकते हो। तो नया गियर क्या है आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, लेकिन आपको 10-20 रुपया में छोटा-छोटा जो खिलौना मिलता है दोस्तों, आ, जो मतलब चाबी से चलता है, चाबी देने से, तो उसके अंदर आपको छोटा वाला जो गियर मिल जाता है, आ, इतना छोटा वाला गियर जो है वो मिल जाएगा आपको, आ, क्योंकि जो मोटर का सेफ्ट में बैठता है वो वाला गियर एक ही साइज का होता है दोस्तों, सेम टाइप का। तो उसके अंदर खिलौनों के अंदर आप लोगों को मिल जाएगा, आप वहाँ से आप इसको लगा सकते हो नया वाला। अगर नया वाला नहीं मिलता है तो आप ऐसे हमारा तरह जो कि इसके अंदर आप ड्रेन लाइट लगा के उसके बाद मास्किंग टेप को गियर के निचले हिस्से में लपेट लो टाइट करके। उसके बाद क्या होगा, गियर पकड़ बना के रहेगा, वो छूटेगा नहीं। तो देखिए इधर स्विच भी टूट गया था, तो हम स्विच को बैठा के इधर जो है आयरन की मदद से हम प्लास्टिक को पिघल के सील कर दिया। तो अभी स्विच जो है अपनी जगह में टिका रहेगा। तो अभी इसका जो स्क्रू लगा के हम इसको अभी चला के भी दिखाएंगे। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को सारी कमेंट का उत्तर देने के लिए। तो दोस्तों मेरा चैनल का playlist में जाके भी आप लोग ढेर सारा वीडियो मिलेगा, वहाँ से देख सकते हो और कुछ ना कुछ ज़रूर आप लोगों को सीखने को मिलेगा, ये मेरा दावा है। आप लोग टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
आप लोगों को ज़रूर सीखने को मिलेगा। तो देखिए मेरा गाड़ी अभी पहले भी चल रहा था, अभी भी चल रहा है, बहुत ज़ोर से चल रहा है दोस्तों। तो थोड़ा इसका बैटरी जो है अभी डाउन हो गया, आ, लेकिन ये अभी चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये गियर अभी छूटेगा नहीं, क्योंकि मैंने ऐसा बहुत बार किया है। तो मैं सोचा चलो इसका वीडियो भी डाल देता हूँ, क्योंकि बहुत सारा बंदा क्या है गाड़ी खरीदता है, उसके बाद ये सही नहीं हो पाता है, आ, इसका गियर टूट जाता है। तो देखिए अभी मेरा गाड़ी जो है वो सही से चल रहा है। तो okay, thank you watching my video.